हेलो एवरीवन, आज हम शुरू करेंगे steel beam का most important topic design of steel beam. देखिए बोर्ड पे आपके सामने डिजाइन ऑफ STEEL का, डिजाइन ऑफ steel beam का step लिखा हुआ है। तो एग्जाम में दो तरह का न्यूमेरिकल आएगा इस पर, या तो न्यूमेरिकल आ जाएगा सीधे सीधे कि न्यूमेरिकल करिए जिसमें लोड दिया रहेगा, लंबाई दिया रहेगा, ठीक है, या फिर वो कह देगा कि डिजाइन ऑफ steel beam का step लिखिए। तो डिजाइन ऑफ steel beam का यदि step लिखने के लिए आता है तो आप इसी को कॉपी कर देना है, और इस पर यदि न्यूमेरिकल आ जाता है तब भी कोई बात नहीं है। डिजाइन ऑफ steel beam का न्यूमेरिकल हम लगाएंगे, काफ़ी अच्छे से न्यूमेरिकल रहते हैं। तो देखिएगा अब हम क्या शुरू करेंगे, step of design of steel beam. तो एक बात समझिएगा, यदि आप चाह, चाहे, चाहें कि हम डिजाइन को रट लें तो रट नहीं पाएगा, ठीक है। या डिजाइन ऑफ steel beam की बात करें, या डिजाइन ऑफ कंप्रेशन की बात करें, या स्टेप ऑफ कंप्रेशन स्ट्रेंथ की बात करें, या फिर डिजाइन ऑफ टेंशन मेंबर की बात करें, पीछे वेल्ड का डिजाइन या रिवेट का डिजाइन, किसी भी डिजाइन को यदि आप चाहें तो रट लें तो रट नहीं पाता है। रटेगा कब? जब आप ज़्यादा से ज़्यादा न्यूमेरिकल लगाएंगे तब। RCC और STEEL को कंसेप्ट बिल्ड करने के लिए एकदम आवश्यक है क्या कि आप ज़्यादा से ज़्यादा न्यूमेरिकल लगाइए, ठीक है। जितना ज़्यादा आप न्यूमेरिकल लगाएंगे उतना कंसेप्ट क्या होगा, बिल्डअप होगा। तो चलिए देखते हैं कि इसका कंसेप्ट क्या है, कैसे कैसे हम बीम का डिजाइन कर रहे हैं। देखिएगा steel beam का डिजाइन करने से पहले वो क्या देगा, वो कहेगा कि इतना लंबाई है, एक बीम का इतना लंबाई है, उस पर इतना किलो न्यूटन का भार आ रहा है, तो बीम का डिजाइन करिए। आप RCC में पढ़ चुके हैं डिजाइन का मतलब ही क्या होता है। डिजाइन का मतलब होता है कि उस बीम की चौड़ाई कितनी होगी, उस बीम की गहराई कितनी होगी, उसके हम steel beam की बात करें उसकी फ्लेंज की मोटाई कितनी होगी, उसके वेब की मोटाई कितनी होगी, कि वो अपना सीयर में भी सेफ रहे, बेंडिंग में भी सेफ रहे, डिफ्लेक्शन में भी सेफ रहे, ठीक है। यही क्या कहलाता है, आपका डिजाइन कहलाता है। तो लोड दिया रहेगा और लेंथ दिया रहेगा, अभी छोटे छोटे कुछ और टर्म दिए रहेंगे, समझ समझते हैं। तो सबसे मेरा पहला step है लोड निकालना। क्या निकालेंगे? लोड। लोड में पहला निकालेंगे यूडीएल लोड। तो यूडीएल लोड को हम कहते हैं सुपर इम्पोज्ड लोड। तो यूडीएल लोड डब्लू वन आपको दिया रहेगा। उसके बाद हमको निकालना होता है सेल्फ लोड। मान लीजिए बीम हो गया, बीम पे यूडीएल लोड तो है, लेकिन बीम का स्वयं का तो भार है, अपने बीम अपने भार के भी तो कारण बेंड होगा। तो क्या दूसरा हम निकालते हैं, फर्स्ट step का हम बी निकालेंगे self load of beam. Self load of beam में तीन कंडीशन होते हैं। यदि तीन मीटर लंबाई है तो क्या आता है, सेल्फ लोड आएगा यूडीएल लोड का, यानी सुपर इम्पोज्ड लोड का डेढ़ परसेंट, ठीक है। तीन से छः मीटर स्पान के लिए यूडीएल लोड का दो परसेंट सेल्फ लोड होता है। छः मीटर से अधिक स्पान के लिए यूडीएल लोड का तीन परसेंट होता है सेल्फ लोड। मेरा पहला step हो गया लोड। दूसरा निकलता है इफेक्टिव लेंथ। पढ़े होंगे आप लोग इफेक्टिव लेंथ क्या होता है, clear length plus bearing बियरिंग लेंथ नहीं होगा, क्या होगा, प्लस बियरिंग, ठीक है। क्या होगा, इफेक्टिव लेंथ प्लस बियरिंग, है ना। देखिए जैसे ए क्या हो गया आपका, बीम हो गया, ए बीम पे क्या हो गया, सपोर्ट, ठीक है, बीम पे क्या हो गया, सपोर्ट। तो ये हो गया आपका, ये हो गया क्लियर लेंथ। इफेक्टिव लेंथ के लिए क्या होगा, क्लियर लेंथ प्लस इधर का आधा चौड़ाई, इधर का आधा चौड़ाई मिल के क्या हो जाता है, पूरी चौड़ाई, यानी बियरिंग होता है, ठीक है। जहाँ चढ़ाते हैं उसे कहते हैं हम बियरिंग। और समझिएगा, पहला स्टेप निकल गया, दूसरा, तीसरा स्टेप क्या है मेरा, बेंडिंग मोमेंट। अब सभी लोग जानते हैं हम बेंडिंग मोमेंट में सिर्फ किसका बेंडिंग मोमेंट लिखे हैं, सिर्फ यूडीएल के लिए बेंडिंग मोमेंट लिखे हैं, है ना। ये किसके लिए है कि सिंपली सपोर्टेड बीम पर जब मेरा यूडीएल लोड हो, ठीक, ठीक है। अब हम कई बार रिवीजन कर चुके हैं कि जब सिंपली सपोर्टेड बीम पर पॉइंट लोड हो तब बेंडिंग मोमेंट कितना होता है, डब्ल्यू एल बाई फोर, है ना। तो जब सिंपली सपोर्टेड बीम पे कैंटी सॉरी जब कैंटिलीवर पे यूडीएल हो तो बेंडिंग मोमेंट कितना होता है, W L square by two. जब कैंटिलीवर पे पॉइंट लोड हो तो बेंडिंग मोमेंट कितना होता है, डब्ल्यू इंटू एल। तो देखेंगे बीम पर लोड कौन सा दिया है, ठीक है, उस लोड के अनुसार हम बेंडिंग मोमेंट को यहाँ लिखेंगे, ठीक है। यदि सिंपली सपोर्टेड में यूडीएल दे, दे देगा तो W L square by eight, यदि सिंपली सपोर्टेड पॉइंट दे देगा तो डब्ल्यू एल बाई फोर, यदि कैंटिलीवर पे यूडीएल दे देगा तो W L square by two, और यदि कैंटिलीवर पॉइंट देगा तो डब्ल्यू एल बाई सिर्फ डब्ल्यू एल। लेकिन मैं मैक्सिमम क्या आपका केस मिलेगा, यही मिलता है, इसलिए हम किसको लिखे हैं, डायरेक्ट लिख दिए हैं बेंडिंग मोमेंट किसके लिए है, सिंपली सपोर्टेड पे यूडीएल पे, ठीक है, क्योंकि आपका गिवन क्या रहेगा, सुपर इम्पोज लोड भी दे देगा, ठीक है, तो इसीलिए हम यूडीएल के लिख दिए हैं। लेकिन यदि यूडीएल न दे तो हम कौन सा केस लगाएं, जितना भी केस रहेगा उस केस में से हमको जो दिया रहेगा उसको लगा देंगे। और समझिएगा, अब देखिए ये तीन स्टेप निकाल देंगे, उसके बाद निकालेंगे आवश्यक आकृति मापांक, है ना, सेक्शन ऑफ मॉडुलस। आवश्यक यानी इतना लोड लेने के लिए जिसकी लंबाई इतना है, कितना आकृति मापांक चाहिए। तो आकृति मापांक आप देखिए क्या पढ़े थे, सिग्मा बी टी या sigma B C equal to M upon Z. तो जेड इजकल टू क्या हो जाएगा, जेड इजकल टू हो जाएगा M upon sigma B C या सिग्मा बी टी, है ना। देखिए जिसका आकृति मापांक ज़्यादा होता है वही बीम क्या होता है आपका, ज़्यादा मजबूत होता है। जिसका आकृति मापांक बढ़ता जाएगा वो बीम, उस बेंडिंग, उस बीम की स्ट्रेंथ उतनी ही क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है। तो हम आवश्यक आकृति मापांक निकालेंगे, M upon sigma B C या sigma, sigma, sigma B C या सिग्मा बी टी, ठीक है। क्या है कि हम मेरे बगल में छोटे छोटे लड़के हैं, ठीक है, उन्हीं लोगों से हम क्वेश्चन लिखवा देते हैं क्योंकि हमको लिखने का मन नहीं करता है, पहला रीज़न। और दूसरा रीज़न है कि मेरा राइटिंग देखिए, क्योंकि पढ़ाते पढ़ाते ये हो गया कि घसीटने वाला राइटिंग है, ठीक है, तो हम थोड़ा ज़्यादा घसीट देते हैं तो अच्छा नहीं लगता हमको, क्योंकि डिज़ाइन स्टेप है, आपके एग्जाम में इसी को कॉपी करना है, तो हम क्या करते हैं क्वेश्चन दूसरे से हम बोल बोलते हैं वो लिख देता है, ठीक है। और आप देखे होंगे ड्राइंग भी बनाते हैं तो ड्राइंग जो थ्री डी बना रहता है वो भी दूसरे से क्या किए रहते हैं, हम बनवाए रहते हैं, तो ठीक है, इसीलिए इसको चेंज करना पड़ता है। ये देखिए आपको पूरा दिखेगा लेकिन यहाँ अलग मिल गया, तो ये हम लिखे हैं, समझिएगा। आकृति मापांक क्या हो गया, एम अपान सिग्मा बी सी या सिग्मा बी टी। आवश्यक गहराई यानी जो लोड दिया रहेगा, जो लंबाई दिया रहेगा, उसको वहन करने के लिए जो हम बीम करेंगे उसकी कम से कम गहराई कितनी होनी चाहिए। तो गहराई कैसे निकलेगा, D upon L into P, D upon L equal to P. Simply supported beam के लिए पी का मान कितना होता है, एक बटा बाईस दशमलव चार, ठीक है। और सिंपली सपोर्टेड बीम के एक कितना होता है, पॉइंट लोड के लिए होता है बाईस दशमलव चार। सिंपली सपोर्टेड बीम के यूडीएल लोड के लिए पी का मान होता है एक बटा सत्रह दशमलव नौ। अब समझिए हम किए क्या क्या हैं। वो कह रहा है कि आप एक डिज़ाइन करिए जिसकी लंबाई इतना है, इस पर लोड आएगा इतना, इस पर क्या आएगा समझिए, कह रहा है कि एक बीम की लंबाई है इतना, इस पर लोड आ रहा है इतना। हम क्या किए हैं, सबसे पहले क्या किए हैं, सबसे पहले इस लोड को दिया रहेगा, ये सेल्फ लोड यूडीएल लोड था, उसके बाद सेल्फ लोड को इस यानी बीम का भार निकाल लिए हैं। उसके बाद क्या किए हैं, हम बेंडिंग मोमेंट निकाले हैं, ठीक है। बेंडिंग मोमेंट निकालने के लिए लोड तो मिला था, लंबाई निकाल लिए, बेंडिंग मोमेंट निकाल लिए हैं। उतने बेंडिंग मोमेंट के लिए हम देखे हैं कि बीम की आकृति मापांक कितना रहेगा, उसके बाद देखे हैं कि बीम का गहराई कितना रहेगा तो इतना लोड को वहन कर लेगा, है ना। अभी हम क्या देखें, आवश्यक आकृति मापांक और आवश्यक गहराई, यानी इतना लोड लेने के लिए कितना कृत्रिम मापांक वाला बीम चाहिए और कितना गहराई वाला बीम चाहिए। उसके बाद क्या करेंगे, हमको पता चल गया। फिर इन दोनों को देखते हुए, किसको देखते हुए, चार और पाँच स्टेप यानी आवश्यक आकृति मापांक और आवश्यक गहराई को देखते हुए STEEL टेबल से बीम का चयन करेंगे। ऐसे हम बीम का चयन करेंगे जिसका आकृति मापांक यानी इसका आकृति मापांक जो जेड आएगा, समझ रहे हैं, अभी हमको बहुत चीज़ यहाँ लिखना पड़ेगा। जो जेड आएगा वो इस आवश्यक आकृति मापांक से अधिक हो, जो मेरा गहराई आएगा वो इस आवश्यक गहराई से क्या लेंगे, अधिक वाला लेंगे, ठीक है। तो यहाँ जेड एक्स एक्स बहुत कुछ लिखना हमको, Z Y Y Z Z Z D X X, कुछ बहुत कुछ लिखना है, ठीक है। ये तो डी सिर्फ होता है। तो यहाँ क्या लिखेंगे, STEEL टेबल से बीम का चयन करके गुणधर्म गुणधर्म लिख लेंगे, ठीक है, लिख लेंगे। जैसे कैपिटल डी, जैसे टी डब्ल्यू है ना, तो अभी बहुत कुछ जैसे जेड है ना, ये सब क्या कर लेंगे हम नोट कर लेंगे, जिसके जिसके हमको आगे जरूरत पड़ेगा उसमें नोट कर लेंगे, क्योंकि STEEL टेबल तो आपके पास है ही, वहाँ से नोट कर लेंगे। यही अब हम क्या कर चुके, बीम का डिजाइन कर चुके, बीम का चयन कर चुके कि इतनी गहराई वाला बीम चाहिए जिसका टी एफ इतना है, टी डब्ल्यू इतना है। अब हम क्या करेंगे, चेक करेंगे कि जो हम बीम का चयन किए हैं वो उतने लोड को वहन कर लेगा कि नहीं। इसके लिए चेक इन बेंडिंग करेंगे, बेंडिंग में बेंडिंग स्ट्रेस में चेक करेंगे। बेंडिंग स्ट्रेस में सिग्मा बी टी या सिग्मा बी सी का मान होता है यम अपान जेड, उस यम अपान जेड का मान एक सौ पैंसठ न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर से कम आना चाहिए, तब मेरा बीम क्या है, ओके है, ठीक है। यानी बेंडिंग स्ट्रेस, कौन सा स्ट्रेस आपका, bending stress M upon Z एक सौ पैंसठ न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर से क्या आना चाहिए, कम आना चाहिए। उसके बाद चेक इन शियर स्ट्रेस करेंगे, tau V A, shear stress का मान कितना होता है, V upon D T W, वो कितना आना चाहिए, सौ से कम आना चाहिए, सौ न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर से कम आना चाहिए। उसके बाद चेक इन डिफ्लेक्शन करेंगे, सिंपली सपोर्टेड बीम में डिफ्लेक्शन का मान एल बटा तीन सौ पच्चीस से कम आना चाहिए, कैंटिलीवर बीम में डिफ्लेक्शन का मान टू एल अपान तीन सौ पच्चीस से क्या आना चाहिए, कम आना चाहिए, ठीक है। तो डिफ्लेक्शन भी देख लेंगे, कंडीशन तो ये तो पीछे बताया जा चुका है सब कंडीशन, लेकिन आने वाला कुछ सिर्फ आपका ऊपर का दो ही कंडीशन है, ठीक है। कभी कभी कैंटिलीवर आ जाता है। तो यूडीएल के लिए क्या बोलते हैं, सिंपली सपोर्टेड के लिए जो डिफ्लेक्शन निकालेंगे, ए निकालें फिर ये ये दोनों में से कोई या एक कंडीशन आएगा, उसका मान एल बटा तीन सौ पच्चीस से कम होना चाहिए। कैंटिलीवर में टू एल बटा तीन सौ पच्चीस से कम आना चाहिए, क्या डिफ्लेक्शन का मान। तो ये क्या था आपका ओवरऑल डिजाइन था, किसका, design step of steel beam, ठीक है। तो इसको अच्छे से आप लोग नोट कर लीजिए, क्योंकि एग्जाम में आपका डायरेक्ट ये लिखने के लिए भी आ जाएगा। आज के लिए इतना ही, आगे से हम क्या करेंगे, न्यूमेरिकल शुरू करने वाले हैं।